नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल VaSTU GURU में। दोस्तों, वास्तुशास्त्र में भोजन करने की दशा को बहुत बड़ा महत्व बताया गया है। वास्तुशास्त्र में घर के अंदर मित्रता बनाए रखने के लिए और सुख समृद्धि लाने के लिए महत्वपूर्ण उपाय बताए गए हैं। साथ ही कुछ ऐसे कार्यों का वर्णन किया गया है जिन्हें करना अनुचित माना गया है। आजकल के जीवन शैली से हमारे जीवन में कई तरह के बदलाव आए हैं, जिसका असर हमारे जीवन पर पड़ रहा है। प्राचीन काल में लोग समृद्ध और अधिक समय तक जीवित रहते थे, लेकिन आजकल मनुष्य की आयु कम होती जा रही है। पहले लोग जमीन पर बैठकर खाना खाते थे, जिस कारण उनके शरीर की ओर पृथ्वी की ऊर्जा का मिलन होता था और बलशाली होते थे। आजकल देखा गया कि लोगों में कमजोरी आना आम सी बात हो गई है। वास्तुशास्त्र में खाना खाते समय कुछ नियम बताए गए हैं जो ध्यान में रखने चाहिए और यह नियम वैज्ञानिक दृष्टिकोण से भी सही साबित हुए हैं। आज आपको बताते हैं vastu के अनुसार भोजन करते समय कौन सी बातों का ध्यान रखना आवश्यक है। vastu के अनुसार भोजन कक्ष को बृहस्पति ग्रह का प्रतीक माना गया है। प्राचीन काल में राजा महाराजाओं के भोजन कक्ष भी इन्हें इन्हीं बातों को ध्यान में रखकर ही बनाए जाते थे। भोजन कक्ष को स्नान गृह तथा शौचालय के ऊपर अथवा नीचे कभी नहीं बनाना चाहिए। भोजन कक्ष का दरवाज़ा कभी भी शौचालय के दरवाजे के ठीक सामने स्थापित नहीं करना चाहिए। पूर्व अथवा उत्तर दिशा की ओर मुख करके भोजन करना सर्वोत्तम माना गया है। यह सर्वोत्तम दिशा मानी गई है। इससे मनुष्य का स्वास्थ्य ठीक रहता है और देवी देवताओं की कृपा बनी रहती है। साथ ही मनुष्य को यश की प्राप्ति होती है। दक्षिण दिशा की ओर मुख करके भोजन करने से यश, मान, सम्मान की प्राप्ति होती है। पितरों का आशीर्वाद प्राप्त होता है। परंतु जिन लोगों के माता-पिता जीवित है उसे दक्षिण दिशा की ओर मुख करके भोजन नहीं करना चाहिए, बल्कि उन्हें पश्चिम दिशा की ओर मुख करके भोजन करना चाहिए। आपको बता दें कि जिन लोगों के माता-पिता का निधन हो चुका है वह लोग दक्षिण दिशा की ओर बैठकर भोजन कर सकते हैं। यानी कि अगर समझा जाए तो पूर्व और उत्तर दिशा की में बैठकर भोजन करना सबसे ज़्यादा शुभ माना गया है। vastu के अनुसार नित्य कोण अर्थात दक्षिण और पश्चिम दिशा के मध्यम की दिशा की ओर मुंह करके भोजन करने से पाचन शक्ति कमज़ोर होती है तथा पेट की बीमारियां भी हो सकती है। भोजन शुरू करने से पहले हाथ, पैर और मुंह धो लेना चाहिए, उससे आयु की वृद्धि होती है।
अग्निकोण की दिशा अर्थात दक्षिण पूर्व दिशा की ओर मुख करके भोजन करने से यौन संबंधी बीमारियों हो सकती है। रेड, इसके अलावा सपना दोष भी आता है। शास्त्र के मुताबिक पालथी मारकर भोजन करना सर्वोत्तम माना जाता है। जिन लोगों के पैसों की तंगी होती है तथा धन कमाने की चिंता है, उन्हें पश्चिम दिशा की ओर मुख करके भोजन करना चाहिए। इस दिशा में भोजन करने से पैसों की तंगी ठीक हो सकती है और टूटे फूटे बर्तन में भोजन नहीं करना चाहिए। ऐसा करना दुर्भाग्य को आमंत्रण देने के बराबर है। अगर ऐसी घर में टूटे फूटे बर्तन है तो उसे तुरंत अलग करें। साथ ही भगवान को प्लास्टिक अथवा कांच के बर्तन में प्रसाद न दे। इसके लिए तांबा, पीतल, चांदी के बर्तन का इस्तेमाल करें। भोजन कभी भी अपने बेड पर बैठकर न खाएं, इससे अन्न का अपमान होता है। बिस्तर पर बैठने से गर्मी शरीर में रुक जाती है, ज़मीन तक नहीं पहुंच पाती है, जिससे हमारा पाचन तंत्र खराब हो जाता है। ज़्यादा ज़मीन पर बैठकर खाना खाने से हमारा शरीर का तापमान सही रहता है। भोजन करने के बाद कुछ लोग थाली में ही अपना धोते हैं। थाली में अपना हाथ नहीं धोना चाहिए, ऐसे में माँ अन्नपूर्णा का अपमान हो जाता है। दोस्तों, यह बातें जो भोजन करते समय हमें ध्यान में रखना चाहिए। अगर यह जानकारी आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें।